हेलो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट Shubhendra Chouhan. आप लोगों का स्वागत करता हूं इस सेशन के अंदर, जहां पर हम लोग द हिंदू की कुछ ऐसी खबरें और एडिटोरियल के ऊपर चर्चा करेंगे जिन्हें पढ़कर निश्चित ही आप लोगों की प्रिपरेशन के अंदर आप लोगों को बेटर रेंज मिलेगी। बट उन सबके पहले आप लोग मेरे साथ मेरे साथ टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। इस क्लास की अपडेट पीपीटी पीडीएफ आपको यहाँ मिल जाती है। इसके अलावा रोज सुबह आठ बजे ये क्लास मेरे द्वारा pathfinder चैनल के ऊपर लाइव ली जाती है। कोशिश क्या करो कि इस क्लास के अंदर आप लोग मेरे साथ में लाइव जुड़ो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस सेशन को। आज हम लोग कुछ खबरें और एडिटोरियल के ऊपर चर्चा करेंगे जिनके टॉपिक आपके सामने हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों एडिटोरियल के बारे में। एडिटोरियल के अंदर हम लोग क्या चर्चा करेंगे, तो सबसे पहला एडिटोरियल आया है Indian politics need a dose of experimentalism. देखो भारतीय राजनीति के अंदर क्या है कि कुछ चीजों का रिप्रेजेंटेशन बहुत ज्यादा है तो कुछ चीजों का रिप्रेजेंटेशन बहुत कम है। उसी चीज को इस एडिटोरियल के अंदर घुमा फिरा के चर्चा में लाया गया है और उसे कंपेयर किया गया है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स से। ठीक है, वहीं इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन और दूसरे देशों के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी थोड़ा कंपैरिजन किया गया है, जो कि UPSC syllabus point of view से डायरेक्टली रेलेवेंट है और इंपॉर्टेंट है। तो चलिए सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि भारत के अंदर ट्राइबल रिप्रेजेंटेशन कैसा है। तो अगर मैं पूरे विश्व की बात करूं, जिससे America, United States of America के अंदर क्या हुआ था कि रिसेंटली दो हज़ार छह के अंदर, दो सेकेंड ये चेंज कर लूंगा, हाँ, सो दो हज़ार छह के अंदर क्या हुआ था कि इलेक्शन हुए थे हिलेरिया सुपा हुआमान के। ये खास रूप से यूनाइटेड स्टेट्स के नहीं बल्कि पेरू के अंदर हुआ था। और पेरू के अंदर जो नेटिव ट्राइब्स हैं उनका रिप्रेजेंटेशन जो है वो यहां पर देखने को मिला था। इतना ही नहीं दोस्तों, पेरू के अंदर जो गवर्नमेंट स्कीम्स वगैरह है उसके अंदर चर्चा में लाया जाता है वहां की नेटिव ट्राइब्स को। यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी नेटिव ट्राइब्स को इंक्लूड करने की कोशिश करती है। हालांकि वहां पर जो नेटिव ट्राइब्स हैं उनकी पॉपुलेशन का परसेंटेज तीन प्रतिशत के आसपास है। वहीं अगर हम लोग भारत में देखें तो भारत में भी अभी देखने को मिल रहा है कि ट्राइबल लोगों का रिप्रेजेंटेशन लगातार बढ़ रहा है। इवन भारत की अभी जो प्रेसिडेंट बनी है, she is also a tribal president. जब ये चीजें हम लोगों को देखने को मिल रही हैं तो उसके साथ में हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, जो रेगुलर पॉलिटिक्स है उसके अंदर इनका जो रिप्रेजेंटेशन है वो ठीक रूप से नहीं है। मतलब रिप्रेजेंटेशन है पर वो इफेक्टिव नहीं है। जैसे पार्लियामेंट्री कमेटी, पार्लियामेंट्री कमेटी के अंदर एससी और एसटी कम्युनिटी के लोगों को कम यूज किया जाता है। इतना ही नहीं, एक एंटी डिफेक्शन लॉ है। एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत क्या है कि आप लोगों को जो थर्ड व्हिप दी गई है, थर्ड लाइन ऑफ व्हिप, उसको आपको फॉलो करना ही है। अगर आप उसको फॉलो नहीं कर रहे हो तो उसके अंदर आपको निकाला जा सकता है, डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है as a member of parliament, जिसके कारण से जो ऊपर के ऑर्डर आते हैं उनको फॉलो करना पड़ता है। ठीक है, मतलब जो व्हिप ने डिसाइड किया उसको फॉलो करना पड़ता है, जिसके कारण से एक रिप्रेजेंटेटिव जो अपनी बात बोलना चाहता है, जब वो इंडिविजुअल पूरे ग्रुप से अलग होना चाहता है तो उस समय पर वो वो चीज नहीं कर पाता।
साथ में देर एज की प्रॉब्लम है वेल, ठीक है। एस सी एस टी की प्रॉब्लम इतनी बड़ी नहीं है, रिप्रेजेंटेशन अभी भी देखने को मिल रहा है, पर एज का तो और भी ज्यादा बड़ा प्रॉब्लम है। देखो रिसेंटली हम लोगों को क्या देखने को मिला कि फिनलैंड, फिनलैंड के अंदर आबादी की एवरेज उम्र 43 साल है, पर वहां पर जो प्राइम मिनिस्टर है she is one of the youngest prime minister और 34 इयर्स की है। इतना ही नहीं, एंथनी पपास यूनाइटेड स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव है, um, की रिप्रेजेंटेटिव है, one of the youngest woman. Italy के अंदर लुई डी मोया 31 ईयर के अंदर रिप्रेजेंटेटिव बने। और ऐसे कई सारी जगहों पर हम लोगों को देखने को मिलता है कि रिप्रेजेंटेटिव की उम्र नॉर्मल आबादी से कम है। ऐसा क्यों हुआ? देखो यहां पर एक तो आबादी की एवरेज उम्र ज्यादा है और उसके बाद में जो लीडर चुना जा रहा है वो यंग लीडर चुना जा रहा है ताकि डाइवर्सिफाइड रहे। पर अगर आप इंडिया के अंदर देखोगे तो इंडिया के अंदर जितने भी रिप्रेजेंटेटिव हैं वो अधिकतर आपको बुजुर्ग उम्र में ज्यादा देखने को मिलेंगे। भारत के अंदर लोकसभा के अंदर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की ऑन एन एवरेज उम्र जो है वो 50 के ऊपर ही रहती है। 2000 के अंदर 1999 के अंदर ये उम्र लगभग 52 थी, फिर उसके बाद 2014 तक आते आते लगभग 59 हो गई थी एवरेज उम्र लोकसभा के अंदर रिप्रेजेंटेटिव की। अभी ये थोड़ी सी कम हुई है पर अभी भी वही चीज देखने को मिल रही है। इवन आप अगर देखोगे तो जितने भी यंग लीडर हैं भारत के अंदर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के रूप में, वो किसी न किसी पॉलिटिकल लीनिएज से आते हैं, यानी कि दादा परदादा पापा इनमें से कोई ना कोई जो होता है वो पॉलिटिकल पार्टी के अंदर एक बड़ा रिप्रेजेंटेटिव होता है। इस कारण से इन लोगों को मौका मिल जाता है, अदरवाइज मौका मिलता ही नहीं है, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी के अंदर सीनियरिटी का रोल जो है वो यहाँ पर ज्यादा दिखाई देता है। इसके अलावा एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी, देखो विश्व के अंदर हम लोगों को देखने को मिल रहा है, चाहे आप आइसलैंड में जाओ, आयरलैंड के अंदर जाओ, बेल्जियम में जाओ, साउथ अफ्रीका, तुनिशिया, मॉरिशियस, इन सब के अंदर अब एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। भारत के अंदर चुनिंदा लोग ही मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के अंदर एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी से दिखाई देते हैं, जैसे कि आपको शबनम मौसी दिखाई देंगी, है ना, मधुबाई किन्नर दिखाई देंगी। ये लोग वो हैं जिनका रिप्रेजेंटेशन है एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी में, पर ये कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन अभी भी बहुत ज्यादा कम है जितना होना चाहिए उसके मुकाबले। इवन अगर आप दूसरे देशों के अंदर देखोगे तो अलग-अलग आइडियोलॉजी को इंक्लूड किया जाता है पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर, या फिर कहूं कि अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज दिखाई देती हैं, ठीक है। जैसे लिबर्टेरियनिज्म, जैसे जो ग्रीन पॉलिटिक्स है, इनकी पॉलिटिकल पार्टी आपको देखने को मिलेगी कई सारे देशों के अंदर। पर भारत के अंदर आपको दो ही मेजर पोल्स दिखाई देते हैं, जिसके अंदर एक जो है वो है सेंटर लेफ्ट, मतलब लेफ्ट विंग वाले लोगों का रिप्रेजेंटेशन आपको ज्यादा दिखाई देगा, दूसरा पॉपुलिस्ट वालों का रोल जो है वो ज्यादा दिखाई देगा भारतीय पॉलिटिक्स के अंदर। बाकी अलग प्रकार की आइडियोलॉजी, नई प्रकार की आइडियोलॉजी पॉलिटिक्स के अंदर कमी इंक्लूड हो पाती है। तो ये चीजें जो हैं उसको सुधारने की आवश्यकता है, ऐसा इस एडिटोरियल के अंदर कहा गया है, ठीक है। इसके अलावा एक और एडिटोरियल आया है, connecting India east with the इंडो पैसिफिक। देखो यार, भारतीय ईस्ट के अंदर खास रूप से नॉर्थ ईस्ट और ये ईस्टर्न भाग को अगर आप देखोगे यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है, यहाँ पर कई सारी प्रॉब्लम्स है। प्रॉब्लम के अंदर आपको देखने को मिलेगा ड्रग ट्रैफिकिंग होती है, ठीक है, यहाँ पर स्मगलिंग वगैरह होती है। इतना ही नहीं, यहाँ म्यांमार वगैरह से नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन के अंदर रेफ्यूजी क्राइसिस देखने को मिलता है। कई सारे रेफ्यूजी जो हैं वो नॉर्थ ईस्ट के अंदर आ रहे हैं। चाइना वगैरह के जो लोग हैं, ठीक है, चाइना जो है वो यहाँ पर असर्टिव बिहेवियर जो है वो शो करता है, अरुणाचल प्रदेश वगैरह के अंदर घुसने की कोशिश करता है, ठीक है, बांग्लादेश से भी थोड़े थोड़े थ्रेट जो है वो हम लोग को दिखाई देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर साथ में क्या है कि जो पॉपुलेशन है उनका इतना इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ नहीं। अब यहाँ पर जो नॉर्थ ईस्ट देश है, नॉर्थ ईस्ट राज्य है, ये लगभग सेवन सिस्टर्स हैं और एक भाई है यहाँ पर सिक्किम, ठीक है। तो ये सब लोग मिलके यहाँ पर इनका रिप्रेजेंटेशन बढ़ाना तो है, साथ में इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है, यहाँ पर सिक्योरिटी जो है वो प्रोवाइड करना है, बस यही इनकी मांग है, ठीक है। मतलब सिक्योरिटी देना है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है। अब इनका जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो इंडिया की इंडो पैसिफिक पॉलिसी के साथ में हो सकता है, मतलब दोनों अलाइनमेंट में हो सकता है। इंडो पैसिफिक पॉलिसी कहां पर आएगी, इस क्षेत्रों के अंदर, ठीक है, ये पूरी इंडो पैसिफिक पॉलिसीज है। यहाँ पर जो देशों के साथ में हम लोग जुड़ते हैं, बातचीत करते हैं, चर्चाएं करते हैं, खास रूप से उसके अंदर एशियान देशों का बहुत ज्यादा महत्व है, ठीक है। अभी जो एशियान देश है इनसे बहुत ज्यादा महत्व है, तो हम लोग ऐसा कर सकते हैं ना कि यहाँ पर कनेक्टिविटी जो है वो बढ़ाएं। अगर ये कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट बढ़ेंगे तो नॉर्थ ईस्ट जो है वो एक ट्रांजिशन जोन के रूप में यूज हो सकता है एशियान और भारत के बीच में, जिसके कारण से नॉर्थ ईस्ट रीजन जो है वो डेवलप हो सकता है, इसका इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो और ज्यादा हो सकता है। रिसेंट ईयर के अंदर अगर आप देखोगे तो नॉर्थ ईस्ट रीजन के अंदर थोड़ा डेवलपमेंट देखने को मिला, इवन ईस्टर्न राज्यों के अंदर भी देखने को मिला, पर अभी भी वो अप टू डेट नहीं है, अप टू द मार्क नहीं है, ठीक है। तो एक चीज तो हम लोग ये कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा, यहाँ पर इस एडिटोरियल के अंदर ये कहा गया है कि जब आप नॉर्थ ईस्ट रीजन के अंदर जाओगे तो यहाँ पर आपको यूनिटी इन डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी। यहाँ पर अलग-अलग प्रकार की ट्राइबल कम्युनिटीज है, अलग-अलग प्रकार का कल्चर्स है, तो क्यों ना हम लोग इस कल्चर को यूज करें इन इंडियाज डिप्लोमेसी। क्यों ना हम लोग ऐसा करें कि जियो पॉलिटी और जियो इकोनॉमी के साथ में geo cultural point of view से भी दूसरे देशों से जुड़ने की कोशिश करें। नॉर्थ ईस्ट के अंदर अगर आप जाओगे तो आपको जंगल बहुत मिलेंगे। जब जंगल बहुत मिलेंगे तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आप आयुष को बहुत ज्यादा ग्रो कर सकते हो, जिसके कारण से मेडिकल टूरिज्म के अंदर मणिपुर जैसे राज्य जो है वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। रिसर्च एंड डेवलपमेंट फैसिलिटी को भी हम लोग यहाँ पर डेवलप कर सकते हैं, ताकि यहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है उसे हम लोग कैप्चर कर सकें, ताकि इन राज्यों का एक बड़े मात्रा में डेवलपमेंट हो सके अलॉन्ग विद सस्टेनेंस, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो है वो हम लोग कर सकें, ठीक है। साथ में कई सारे लोगों का कहना यह है कि भारत के अंदर कल्चरल डिप्लोमेसी को बढ़ावा देने के लिए ये नॉर्थ ईस्ट राज्य जो है वो भारत की काफी ज्यादा मदद कर सकते हैं, अगर हम लोगों को geo cultural point of view से दूसरे देशों के साथ में जुड़ना है तो। ये सब इस एडिटोरियल के अंदर कहा गया है। साथ में और भी कई सारी चीजें नॉर्थ ईस्ट के अंदर की जा सकती है। नॉर्थ ईस्ट के जरिए हम लोग म्यांमार से और ज्यादा कनेक्शन जो है वो बना सकते हैं। नॉर्थ ईस्ट के डेवलपमेंट के लिए हम लोग ये भी कर सकते हैं कि यहाँ पर जो बांग्लादेश है, बांग्लादेश के साथ में और ज्यादा कनेक्टिविटी ट्रीटी जो है वो कर सकते हैं। ऑलरेडी हम लोग कर रहे हैं, जिसके अंदर चित्तगंग पोर्ट वगैरह जो है वो अभी नॉर्थ ईस्ट राज्यों को यूज करने के लिए मिलता है, ठीक है, जहां से एक्सपोर्ट जो है वो नॉर्थ ईस्ट राज्य क्या कर पाते हैं। पर अभी भी वो उस लेवल का डेवलपमेंट नहीं है जिस लेवल का हम लोगों को चाहिए। तो बांग्लादेश के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट, बांग्लादेश के अंदर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो है वो भारत को काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा फिर G S two point of view से देखते हैं, तेलंगाना मतलब आज न्यूज़ ज़्यादा नहीं है, एडिटोरियल दो है, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट है। बाकी न्यूज़ जो है वो तीन चार ही अच्छी ठीक है, बाकी तो इतनी कोई बड़ी न्यूज़ आज आई नहीं है। इसके अलावा टेक्शन कॉन्टेक्स्ट आज आता नहीं है, ठीक है। तो तेलंगाना के अंदर 9500 करोड़ का लिथियम आयन बैटरी फैक्ट्री जो है वो खोली गई है, ठीक है। अब बात करते हैं बैटरी क्या होती है और बैटरी का इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। अभी रिसेंटली आपको काफी सुनने को मिल रहा है बैटरी बैटरी लिथियम बैटरीज, ठीक है। तो लिथियम बैटरीज की इंपॉर्टेंस क्या है, या कहूँ कि जितनी भी इलेक्ट्रिकल बैटरीज होती हैं, इलेक्ट्रिकल स्टोरेज बैटरीज होती हैं, इनका क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो देखो ये बेसिकली होती क्या है, इनके अंदर क्या होता है, केमिकल एनर्जी को हम लोग स्टोर करते हैं, जो जब भी हम लोगों को रिक्वायरमेंट होती है केमिकल एनर्जी से इलेक्ट्रिक एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। नॉर्मल सेल वगैरह देखे होंगे ना जो रिमोट में लगते हैं, ठीक है, उसके अंदर केमिकल होता है, जैसे हम लोग लगाते हैं और हम लोग को जब रिक्वायरमेंट होती है तो वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी के रूप में काम करती है। अब ये बैटरी की हम लोगों को आवश्यकता क्यों? देखो पहला तो यह है कि ये किसी भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट के लिए काफी ज्यादा जरूरी होती है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट को कंपेटेबल बनाती है। आप सोचो फोन है, ठीक है, तो फोन को अगर आप दिन भर किसी प्लग से कनेक्ट करके चलाते हैं बिजली से, तो वो सब कितना मुश्किल हो जाता है ना। बैटरी की वजह से क्या हुआ, उसके अंदर बैटरी लगी हुई है, आप चार्ज करो, उसके बाद आप लेके चले जाओ, है ना। दूसरा इसका बेनिफिट यह है कि आप अभी इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी दे दो और ये फ्यूचर के लिए यूज में आ सकती है। यानी कि हम लोगों की जो बिजली है, अगर कभी भी उसका इम्बैलेंस होता है डिमांड सप्लाई के अंदर, तो ये बैटरीज जो है वो काफी ज्यादा मददगार साबित होती हैं। साथ में इन बैटरीज को जब आप लगाते हो, ठीक है, मतलब बैटरी का आप जब प्रयोग कर रहे हो, तो कोई ग्रीन हाउस गैस का एमिशन हो रहा है क्या? नहीं, मतलब ये ग्रीन हाउस गैस के एमिशन को करने में भी हमारी मदद करती है, ठीक है। अब इस बैटरी के को भारत के अंदर डेवलप करने की क्या आवश्यकता है, भारत को बैटरी की क्यों जरूरत है? तो देखो भारत को बैटरी की इसलिए जरूरत है क्योंकि भारत के अंदर इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट जो है वो लगातार बन रहे हैं और लगातार बढ़ रहे हैं। One of the largest manufacturing hub बन चुका है भारत, मोबाइल फोन का, लैपटॉप्स का। जब मोबाइल फोन और लैपटॉप भारत के अंदर ज्यादा बन रहा है और हम लोग बैटरी जो है वो अभी भी साउथ कोरिया, चाइना वगैरह से इंपोर्ट कर रहे हैं, तो एक तो क्या हो गया, हमारी इंपोर्ट डिपेंडेंसी बढ़ गई। दूसरा क्या हो गया कि हमारे प्रोडक्ट की कॉम्पिटेंसी कम हो गई।
अगर भारत के अंदर ये प्रोडक्ट बन रहा है पर बैटरी बाहर से आ रही तो वो महंगी आएगी ना, तो क्यों ना ऐसा किया जाए कि हम लोग भारत के अंदर ही सप्लाई चेन बनाएं जिसके अंदर हम लोग भारत के अंदर ही बैटरी को मैन्युफैक्चर करें। पहला। दूसरा, भारत को बैटरी की जरूरत है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल के जो मिशंस हैं उनको पूरा करने की। Bharat thirty at the rate thirty mission पे बात करता है, भारत के फेम के अंदर कुछ टारगेट्स हैं, इन सारे टारगेट को अगर पूरा करना है तो इलेक्ट्रिकल व्हीकल बनाने पड़ेंगे। अब इन इलेक्ट्रिकल व्हीकल के अंदर बेसिकली लगेगी क्या? बैटरी। बैटरी पे चलेगी, तो बैटरी जो है वो इलेक्ट्रिकल व्हीकल के डेवलपमेंट के लिए भी मदद आएगी, साथ में भारत के नेट जीरो टारगेट को अचीव करने में मददगार साबित होगी, साथ में भारत के अंदर जो ग्रीन हाउस गैस का एमिशन है उसको भी कम करने में मदद करेगी, फॉसिल फ्यूल के ऊपर डिपेंडेंसी कम करेगी। फॉसिल फ्यूल के ऊपर अगर डिपेंडेंसी कम होगी तो भारत का इंपोर्ट बिल कम होगा, अगर फॉसिल फ्यूल के ऊपर डिपेंडेंसी कम होगी तो कार्बन एमिशन जो है वो कम होगा, नेट जीरो कार्बन एमिशन के जो टारगेट है वो पूरे हो पाएंगे। इन सारे कारणों की वजह से हम लोगों को इलेक्ट्रिक व्हीकल मतलब इलेक्ट्रिक बैटरीज की आवश्यकता है। पर भारत के अंदर इलेक्ट्रिक बैटरी इतनी क्यों नहीं बनती, मतलब हम लोगों को क्यों इंपोर्ट करना पड़ती है? सबसे पहला कारण है raw material. Lithium raw material जो है वो कुछ जगहों पे सेंट्रिक है जो भारत के अंदर नहीं है, ठीक है। जैसे आपको लिथियम ट्रायंगल एबीसी देखने को मिलेगा, ठीक है, उधर अर्जेंटीना, बोलीविया, इन क्षेत्रों के अंदर आपको, चिली वाले क्षेत्रों के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि वहां पर लिथियम मिल जाता है, ठीक है। अब चाइना को भी लिथियम की बहुत ज्यादा आवश्यकता लगती है। चाइना के अंदर भी अभी रिसेंटली एक बड़ा लिथियम के रिजर्व जो है वो पाए गए हैं, ठीक है, बट स्टिल चाइना की जो रिक्वायरमेंट है वो उसके प्रोडक्शन से बहुत ज्यादा है। तो चाइना क्या करता है, इन अर्जेंटीना वगैरह के अंदर माइन करता है और वहां से रॉ मटेरियल लेके आता है। तो भारत भी ये चीज कर सकता है कि दूसरी जगहों से रॉ मटेरियल जो है वो लेके आए, खुद एक्सप्लोर करें इन रॉ मटेरियल को, ठीक है, जिससे क्या हो कि लिथियम वगैरह हम लोगों को मिल सके। दूसरा इशू क्या है कि अगर आप बैटरी वगैरह को देखोगे तो ये बैटरीज जो होती हैं ये अलग-अलग तापमान के अंदर काम करती हैं, ठीक है। अब अगर ठंडा तापमान होता है तो बैटरी जो है वो थोड़ी सी स्लो ड्रेन होती है, पर अगर आप मोबाइल फोन को देखोगे तो ठंड के समय पे आपको देखने को मिलेगा कि उसकी बैटरी लंबी चल रही है, पर गर्मी के समय पे क्या होती है वो कम चलती है क्योंकि ड्रेन ज्यादा होने लगती है। अब भारत क्या है, ट्रॉपिकल रीजन, ठीक है, सूरज डायरेक्ट आता है, गर्मी जो है वो ज्यादा है। ऐसी कंडीशन में भारत के अंदर बैटरी ड्रेनेज जो है वो बहुत तेज होता है। ऐसी कंडीशन में भारत को रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने की जरूरत है बैटरीज को, जो भारत की रिक्वायरमेंट के अनुसार हो, जो भारत की ज्योग्राफी के अनुसार हो, ठीक है। इसके अलावा हम लोगों को बैटरीज के लिए इस तरीके के और प्लांट लगाने की आवश्यकता है ताकि बैटरी का डेवलपमेंट हो सके, ताकि बैटरी का प्रोडक्शन भारत के अंदर हो सके, ठीक है। तो इन सारी चीजों की जरूरत है बैटरी में, ठीक है। इसके अलावा हम लोग को देखने को मिल रहा है मनरेगा स्कीम, ठीक है। मनरेगा स्कीम के अंदर कुछ वर्कर होते हैं सेमी स्किल्ड, कुछ होते हैं अनस्किल्ड। अब जो अनस्किल्ड वर्कर्स होते हैं, इन अनस्किल्ड वर्कर्स को क्या किया जाता है कि इनका जितना भी पेमेंट होता है वो लगभग पंद्रह दिन के अंदर होना चाहिए। अगर पंद्रह दिन के अंदर इनका पेमेंट नहीं हुआ तो फिर ये लोग क्या करेंगे, मतलब भारत सरकार को क्या करना पड़ता है, यहाँ पे कंपनसेशन देना पड़ता है, भारत सरकार का नुकसान होता है। हालांकि यहाँ पर भी पेमेंट में डिले तो देखने को मिलते हैं, पर ज़्यादा डिले देखने को मिलते हैं पेमेंट के अंदर सेमी स्किल्ड वर्कर के लिए, क्योंकि इनको ऐसी कोई प्रोटेक्शन नहीं दी गई है। अब अगर मनरेगा के अंदर आप देखोगे तो वहाँ पर कई सारे लोग, जैसे मान लो कि ये ये एक जगह है जहाँ पर कुछ लोग जो है वो गड्ढा खोद रहे हैं, मतलब इनको लगाया हुआ है कि आपको यहाँ पे कुआं खोदना है, तालाब खोदना है, ठीक है, ये लोग काम कर रहे हैं, तो इनको काम करने वाला एक सुपरवाइजर भी तो होता है जो देखता है कि हाँ भाई ये आया है कि नहीं, ये ठीक से काम कर रहा है कि नहीं, ठीक है। जो काम करने वाले हैं वो आपको जनरली अनस्किल्ड वर्कर देखने को मिलेंगे अवेयरनेस कैंपेन वगैरह के अंदर, और इनका जो सुपरवाइजर होता है वो होता है सेमी स्किल्ड। अब सेमी स्किल्ड सुपरवाइजर का जो पेमेंट है वो कई बार अटक जाता है, वो बहुत बार अटकता है, क्योंकि इस बार बजट वगैरह के अंदर भी कमी देखने को मिली थी, तो इस कारण से क्या हुआ था कि ब्यूरोक्रेटिक डिलेज और क्रोनिक फंड के कारण इन लोगों को पैसे नहीं मिल पा रहे थे। तो रिसेंटली भारत सरकार यहाँ पर इन सेमी स्किल्ड वर्कर्स को वो प्रोटेक्शन देने वाली, जिस तरीके के प्रोटेक्शन अनस्किल्ड वर्कर को मनरेगा के अंदर दिए गए, ठीक है। इसके अलावा देखो ग्लोबल सप्लाई चेन के ऊपर इशू जो है वो लगातार चल रहे हैं। 2015-16 के अंदर ईरान यूएस का इशू चल रहा था, ठीक है, वो थोड़ा ठीक हुआ, फिर वापस से वही शुरू हो गया, ठीक है। फिर पैलेस्टीन वगैरह के इश्यूज आने लगे, सऊदी अरेबिया के अंदर इश्यूज आने लगे, ठीक है। फिर उसके बाद में हम लोगों को देखने को मिला कि यूएस और चाइना के बीच में आपस में कॉन्फ्लिक्ट हो गए, प्रोटेक्शनिस्ट पॉलिसी जो है वो चलने लगी, ट्रेड वॉर हो गया, जिसकी वजह से भी ग्लोबल सप्लाई चेन के ऊपर बहुत बड़ा असर पड़ा। इतना ही नहीं, उसके बाद में क्या हुआ कि कोविड नाइन्टीन आ गया। कोविड नाइन्टीन आने की वजह से तो सप्लाई चेन डिस्टर्ब ही हो गई। फिर उसके बाद में क्या हुआ कि चलो कोविड नाइन्टीन थोड़ा ठीक हो रहा है तो वहाँ पर रशिया यूक्रेन लड़ बैठे, अब वो लोग लड़ बैठे तो उसकी वजह से भी इंटरनेशनल लेवल पे सप्लाई चेन के इशूज जो है वो हम लोग को देखने को मिले, जिसके कारण से सामान जो है वो महंगे हो रहा है। रिसेंटली जब रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है उसी समय पे क्या हुआ, चाइना के अंदर कोविड जो है वो तेजी से फैल गया, और जब चाइना के अंदर कोविड तेजी से फैला तो चाइना ने जीरो कोविड पॉलिसी को अपनाया, जहां पर स्ट्रिक्ट लॉकडाउन लगाया। और जब स्ट्रिक्ट लॉकडाउन चाइना के अंदर लगा तो लोग जो है वो मूवमेंट नहीं कर पा रहे थे, जिसके कारण से चाइना जो है वो एक्सपोर्ट कम कर पा रहा था, वहां पे प्रोडक्शन जो है वो कम हो रहा था। अब अगर आप देखोगे तो चाइना क्या है, एक मैन्युफैक्चरिंग हब है, जहां पर से प्रोडक्शन होता है वो पूरे देश के, पूरे विश्व के अंदर जाता है, ठीक है। जब चाइना के अंदर स्ट्रिक्ट लॉकडाउन लगा तो उसकी वजह से सप्लाई चेन के ऊपर इशू आएगा, सीधी सी बात है, ठीक है। तो वो सप्लाई चेन के इशूज जो है वो आने लगे, इवन चाइना के लोग खुद परेशान होने लगे। रिसेंटली जब कांग्रेस की मीटिंग हुई थी चाइना के अंदर, शी जिनपिंग वापस से प्रेसिडेंट बन के आ गए हैं, तो अभी भी प्रेसिडेंट ही हैं। उस समय पे क्या हुआ कि जब ज़ीरो कोविड पॉलिसी को और ज़्यादा स्ट्रिक्ट किया गया तो लोगों ने यूनिवर्सिटीज़ वगैरह के अंदर विरोध करना शुरू कर दिया और ये विरोध जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैला ज़ीरो कोविड पॉलिसी के खिलाफ चाइना के अंदर। कहा गया कि इतनी स्ट्रिक्ट पॉलिसी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अभी इसके अंदर एक बड़े डेवलपमेंट ये हो रहा है कि चाइना जो है वो अपने कोविड मेजर्स को अब थोड़ा सा ढीला कर रहा है, हल्का कर रहा है, ताकि लोगों को तकलीफ जो है वो कम है, ठीक है, है ना। मतलब लॉकडाउन जो पहले बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट था वो अब थोड़ा सा कम होगा। अब ये मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि चाइना जो है वो ग्लोबल सप्लाई चेन के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, जिसकी वजह से ग्लोबल सप्लाई चेन के ऊपर वहां पर अगर लॉकडाउन बहुत स्ट्रिक्ट लग रहा है तो उसकी वजह से ग्लोबल सप्लाई चेन के ऊपर इशू पड़ता है, यानी कि इंडिया के ऊपर भी इशू, इंडिया के ऊपर भी डायरेक्ट असर पड़ने लगेगा, ठीक है। तो ऐसी ही चीज़ें जो है वो इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है, जो इंडिया मतलब यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये इंडिया को डायरेक्ट इंपैक्ट कर रही है, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक करो, लेक्चर बहुत अच्छा लगा है तो एस आर सी टेन कमेंट करो। अगर आप लोगों को Unacademy के ऊपर Subscription लेना है दोस्तों तो आप लोग कोड यूज कर सकते हो S R C ten. S R C ten code का यूज करने के बाद में आप लोगों को मेरे द्वारा personally one on one mentorship मिलेगी, जहां पर मैं आप लोगों को बताऊंगा आपको किस तरीके से पढ़ना है। वन ऑन वन गाइडेंस मेरे द्वारा आप लोगों को मिलेगी। तो जाओ सब्सक्राइब करो, एस आर सी टेन कोड का प्रयोग करो। अगर आपको Subscription रिलेटेड कोई भी डाउट है तो नीचे एक लिंक पिन है, एक गूगल फॉर्म पिन है, ठीक है, आप उसको फिलअप कर सकते हो। उसके बाद में मेरी टीम जो है वो आपको कॉन्टैक्ट कर लेगी, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय।